आज हम बनाने जा रहे हैं ANDAY ALOO GRAVY, जिसके लिए हमें चाहिए आलू काट के रखे हुए हमने, प्याज पीस के रखी हुई, tomato paste पीस के रखा हुआ, दही और हस्ब ज़ायका मसाला है और ये अंडे हमने बॉईल करके रख दिए हैं। अब सबसे पहले हम एक पैन में हम डालेंगे ऑयल। ये हमने पैन गरम करने रख दिया है। अब हम पैन में डालेंगे ऑयल। ऑयल डालने, ऑयल हम डालेंगे इसके अंदर। ऑयल को अच्छी तरीके से हम गरम करेंगे। ऑयल गरम हो जाएगा, उसके अंदर हम डालेंगे ये प्याज का जो हमने पेस्ट बना के रखा हुआ था। हमने तीन अदद प्याज ली थी, उसका पेस्ट बनाकर हम इसके अंदर डाल देंगे और अच्छी तरीके से इसको हम पकाएंगे। प्याज के पेस्ट के साथ साथ मैंने इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल दिया है और ये प्याज और अदरक लहसुन का पेस्ट दोनों मिक्स है इसके अंदर और इसको हम अच्छी तरीके से तेल में फ्राई करेंगे जब तक प्याज थोड़ी सी ब्राउन ना हो जाए। हमने टोमेटो का भी पेस्ट बना के रखा है। हमने चार अदद टमाटर लिए हुए हैं, टमाटर का हमने पेस्ट बना दिया है और ये पेस्ट हम टमाटर का अब डालेंगे इसमें। प्याज की जो ग्रेवी है उसके अंदर हम डाल देंगे टमाटर का पेस्ट। ये देखें हम डाल रहे हैं प्याज। हमने चार टमाटर बड़े साइज़ के लिए हुए थे, इसका मैंने पेस्ट बना लिया था पहले से और अब हम डाल रहे हैं इसके अंदर और ये अच्छी तरीके से हम इसको मिलाएंगे जब तक ये इसके अंदर पक ना जाए। और ये जो मसाले हैं, lal mirch, haldi, namak और dhania powder, चार मसाले हैं बस, और garam masala, ये हम डाल देंगे इसके अंदर। अब इसको हम अच्छी तरीके से मिलाएंगे मसाले को भी प्याज और टमाटर की पेस्ट के अंदर जो हमने बनाया है उसके अंदर हम डाल के अच्छी तरीके से इसको भूनेंगे। मसाला अच्छी तरीके से जब तक भुन ना जाए अच्छी तरीके से हम इसको भूनेंगे। और फिर जब ये अच्छी तरीके से देखें मसाला भुन चुका है, अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने काट के आलू रखे हुए हैं, या आलू डाल देंगे हम इसके अंदर। आलू को भी अच्छी तरीके से हम पकाएंगे जब तक ये थोड़े से इसमें पक ना जाए, गल ना जाए इसके अंदर आलू। अच्छी तरीके से हम मसाला भूनेंगे आलू के साथ। देख लें आलू, अब हम इसको थोड़ी देर के लिए पकने छोड़ देंगे ताकि आलू थोड़े सॉफ्ट हो जाए और हम इसको ढक के रख देंगे। ये देख लें मसाला आलू के साथ अच्छी तरीके से पक चुका है। अब इसको थोड़ा सा मज़ीद हिलाएंगे और हमने एक कप जो दही लिया था, अब वो हम इसके अंदर जो दही है अच्छी तरीके से फेंट के हमने रखा हुआ था, अभी हम डाल देंगे इस ग्रेवी के अंदर। आलू के जो हमने मसाला तैयार किया हुआ है इसके अंदर हम डाल देंगे और इसको भी अच्छी तरीके से हम भूनेंगे मसाले को दही के साथ, ताकि ये मसाला दही फटा फटा ना रहे और मसाला अच्छी तरीके से भुन जाए इसके अंदर। ये देखिए मसाला हमारा, अब हम इसको थोड़ी देर के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे ताकि दही का पानी जो होगा एक्स्ट्रा वो निकल जाए और मसाला तैयार हो जाए, अच्छी तरीके से पक जाए। अब ये देख लें हमारा मसाला बिल्कुल अच्छी तरीके से रेडी है। देखें ऑयल भी ऊपर सेपरेट हो गया है। अब जो हमने एग बॉईल करके रखे हुए थे, हम इसके अंदर ये एग डाल देंगे।
देखिए एग डाल दिए मैंने अपने हिसाब से। आप मसाला और अपने क्वांटिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसको अच्छी तरीके से मिलाएंगे। हमारा देखें मज़ेदार सा ANDAY ALOO GRAVY रेडी है। और इसको मैं आपको बाउल में सर्व करके भी दिखा देती हूँ। ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफ़िज़।